नमस्कार दोस्तों, शंकर इलेक्ट्रॉनिक चैनल में आप सभी को हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, आप लोगों के बीच में हम लेकर आए हैं एक रिक्शा चार्जर जो कि फ़्लिपकार्ट से मंगवाया है। फ़्लिपकार्ट वाले ने इसमें रिटर्न का ऑप्शन नहीं दिया था कि यदि ख़राब निकल जाए तो वापस होगा कि नहीं होगा, लेकिन अपने ज़िम्मेदारी पर इसको मैंने मंगवाया और देखते हैं कि ये सही है कि ख़राब है। और ये थोड़ा बड़ा में है, उस पहले वाला से बड़ा में है ये, जो कंपनी जो देती है रिक्शा के साथ में, लेकिन वो नहीं है, ये दूसरा है। और वोल्ट उतना ही है जितना वो वोल्ट आउट हो रहा था, इसमें भी वोल्ट उतना आउट इसमें होगा। तो ये आपको मैं दिखा दे रहे हैं दोस्तों, ये बड़ा में है, बड़ा में जिसे कि ज़्यादा लोड रहेगा, ये बढ़िया काम करेगा। इसमें फ़ैन लगा है, पंखा। और इसको में जो देखिए जो वायरिंग है, इसके वायरिंग को चेक करना है, जो उसका वायर है और इसका वायर है, तो उसमें दूसरा पिन लगा है, इसमें दूसरे पिन लगा है चार्ज करने वाला। तो ये लगेगा नहीं, तो उसके निकाल करके इसमें लगाना है। तो क्या करना है, इसको निकाल करके यदि हम लगाते हैं तो कहीं गलत ना हो जाए, तो इसी पर वीडियो बना रहा हूँ दोस्तों। और उसको हम चेक कर रहे हैं कि जो इसमें वोल्टेज आउट हो रहा है, तो पहले देख ले रहे हैं कि इसमें वोल्टेज कितना आउट हो रहा है, कैसे कितना वोल्टेज निकल रहा है। इसमें उल्टा सीधा हमें देखना है, ऐसा ना हो कि हम उल्टा सीधा ना देखें और ख़राब हो जाए। जैसे हम लगाऊंगा पिन कहीं तो ख़राब कर देगा किसी को। तो इसमें देखिए प्लस माइनस इसमें कौन है, चालीस वोल्ट यहाँ आउट हो रहा है, चालीस वोल्ट ऐसे आउट हो रहा है। तो डीसी वोल्टेज आउट निकाल रहा है और माइनस प्लस देख लीजिए किधर है। यही ध्यान देना है दोस्तों, यही ध्यान देना है। यदि उल्टा हो जाता है तो चार्जर ख़राब हो सकता है या तो बैटरी ख़राब हो सकता है। तो इसका तार हमें निकाल करके दूसरा पिन लगाना है, दूसरा तार लगाना है। तो इसमें जो भी लिखा हुआ है आप वीडियो को रोक करके देख लीजिएगा। और इसमें बल्ब जो लगा हुआ, दो इंडिकेटर लगा हुआ है चार्जिंग के लिए एक है। तो अभी हम इसको चेक कर रहे हैं तो पंखा यहाँ पे नहीं चल रहा है, क्योंकि अभी इस पर लोड नहीं पड़ा है, पंखा नहीं चल रहा है। तो इस पर लोड पड़ेगा तभी पंखा चलेगा, लेकिन ये जल रहा है, ये पंखा भी नहीं चल रहा है, देख लीजिए पंखा ऐसे रुका पड़ा है। तो अभी हम इसको खोल करके देखेंगे, इसमें जो प्लेट लगा हुआ है, प्लेट इसमें कैसा लगा हुआ है। तो दोस्तों अभी यूट्यूब पर वीडियो ऐसा नहीं है, तो उसको हम खोल रहे हैं, बाड़ी को, ढक्कन को बाहर कर रहे हैं। तो ये रहा देखिए बॉडी के अंदर का सामान, और दो दो आईसी लगी है आठ पिन में, और इसमें कैपेसिटर बड़े बड़े लगे हैं। तो उसमें हम देख रहे हैं कि बड़े सामान ज़्यादा इसमें दिया हुआ है, और पहले वाला से इसमें ज़्यादा सामान दिया है, जो कि जो कंपनी जो चार्जर देता है ये वाला, इसमें सामान बहुत कम लगा हुआ है। तो हम देख रहे हैं इसमें सामान बहुत कम लगा है, छत्तीस वोल्ट में भी है और तीन एम्पियर का। लेकिन इसको एक बार हम आपको खोल कर दिखा दे रहे हैं कि जो भी इसमें सामान लगा है, कितना सामान लगा है। और बाद वाला जो है हम लेकर आए हैं, फ्लिपकार्ट से मंगाए हैं, इसमें सामान कितना दिया है।
तो ये रहा देखिए सामान, दोनों को अंतर कितना हो चुका है। एक में आधा सामान है, एक में दूना सामान है। ये हमारे को बहुत अच्छा लग रहा है कि इसमें पंखा भी दिया है, यदि हीट होगा तो सारा गर्मी अंदर से बाहर कर देगा, ये ठंडा किया रहेगा प्लेट को। तो इसके हम वायर को देखते हैं, जो वायर इसमें लगा हुआ है डीसी वायर जो कनेक्टर को जाता है, इसमें वायरिंग ही चेंज करना है। तो इसमें देखते हैं कि कहीं वायरिंग गलत ना हो जाए, जो भी हम इसको वायर जोड़ेंगे कहीं उल्टा ना हो जाए, क्योंकि वायर को हमें चेंज करना है। अब ये फ्लिपकार्ट पे इसमें दिया है, लेकिन वो उसका जो है उसमें गोल में है, ये चौकोर में है इसका लीड, तो लगेगा नहीं, तो हम इसको चेंज कर दे रहे हैं इसके वायर को। अब देखते हैं वायर इसमें कैसे लगा है, एक एक पार्ट में दिखाऊंगा वायर का। तो देखिए ये गोल वाला है, ये गोल वाला लीड है, ये यही लगाना है इसमें प्लेट में। तो इसको हम खोल ले रहे हैं। हम इसके प्लेट को खोल चुके हैं। अब इसके वायर को देख ले रहे हैं एक बार हम। और इसमें देखिए नीचे सर्किट दिया गया है, सर्किट के नीचे भी यहाँ पर छोटे छोटे एस सामान लगे हुए हैं, रेजिस्टेंस। तो नंबर देख लीजिए, जो भी नंबर देखना है नंबर देख लीजिए। इसमें वीडियो को मैं स्थायी से दिखा रहा हूँ आपको, ताकि कभी ख़राब हो नंबर ये तो आपको नंबर मिल जाए, क्योंकि नंबर जब जल जाते हैं दिखाई नहीं देता है। तो यहाँ नंबर आपको दिखा दे रहे हैं, इसमें रेजिस्टेंस के नंबर, एक एक रेजिस्टेंस का नंबर दिखा रहा है आपको। हम देख रहे हैं यहाँ पे नीचे जो सर्किट दिया गया है, लाल काला जो इसका वायर है यहाँ उल्टा लगा हुआ है, लाल काला तार उल्टा लगा हुआ है। तो हमें ये देखना है कि लाल तार काला तार जो लगा हुआ है कंडेंसर के हिसाब से लगना था, लेकिन यहाँ हम देख रहे हैं सिर्फ जो प्लस है वो माइनस में लगा है और जो माइनस है वो प्लस में लगा हुआ है। तो यहाँ हम उल्टा देख रहे हैं, लेकिन जो आउट वहाँ हो रहा था पिन के, हम चेक कर रहे थे मीटर से, तो वहाँ पे हम सीधा देख रहे थे, तो वहीं पे वो सही था। लेकिन जो हम तार जो देख रहे हैं, तार ही लाल उल्टा लगा हुआ है, लेकिन उल्टा नहीं है, सीधा ही है, सिर्फ तार का अंतर कर दिया है जोड़ने में। तो यहाँ पे देख लीजिए, हमें आउट से मतलब होता है, हमें आउट कितना वोल्टेज मिल रहा है, सीधा मिल रहा है कि उल्टा मिल रहा है, तो हमें तार नहीं देखना है यहाँ पे। तो अब इसको हम निकाल रहे हैं, बाहर कर रहे हैं। और इसको बाहर निकालने के बाद में जो हम लगाऊंगा तार, जो rickshaw वाला जो लीड था गोल में, वो मुझे लगाना है, तो इसको हम बाहर कर ले रहे हैं। तो यहाँ थोड़ा दोस्तों समझना पड़ेगा बढ़िया से, नहीं तो यहाँ नहीं समझेंगे तो यहाँ बिल्कुल गलत हो जाएगा। तो हमने तार को निकाल लिया बाहर, और ये जो है इसको हम हटा ले रहे हैं।
ये इसको हटा रहे हैं बाहर। तो अब हटाने के बाद में अब ये जो रखा हुआ ये इसको लगाना है, तो इसको हम लगाते हैं। अब अब दोस्तों यहाँ पे ध्यान देना है, डिजिटल मल्टीमीटर को हम कर दे रहे हैं डाइवर्ट पर, और इस तार को हम चेक कर ले रहे हैं, नीला तार। तो नीला तार यहाँ पे काम नहीं कर रहा है ये, हाँ देखिए अंदर से ये तार काम कर रहा है, ये नीला तार अंदर से काम कर रहा है, जो कि इस तार को ऊपर से काम करना था, अंदर से काम नहीं करना था, अंदर से काम कर रहा है। ये वायर जो है कंपनी वाले ने उल्टा लगाया है, अब पता नहीं क्यों लगाया उल्टा। तो इसी चीज़ को हमें देखना है, कहीं हम तार कहीं उल्टा तो नहीं जोड़ दे रहे हैं। तो इसमें हम देख रहे हैं, देखिए जो कांटे हैं अलग किए हैं ताकि जानकारी दे, नीला नीला तार कहाँ लगा हुआ है इस प्लेट में। नीला तार देखिए इसके करीब में जो माइनस प्लस बना हुआ है उसी के सिद्धांत पर बना हुआ है, उसी के सिद्धांत पर। तो ये नीला तार यहाँ पे लाल बनाया गया है और ये जो दूसरे हिस्सा है वो काला बनाया गया है। तो हमें साफ जानकारी हो गया है कि तार अंदर से जो वायरिंग हुआ है ये उल्टा हुआ है। यदि इसको ध्यान नहीं देंगे दोस्तों तो कभी भी आप उल्टा लगा देंगे, जान नहीं पाएंगे, और बिना चेक किए लगा देंगे तो शर्तिया है सौ परसेंट ख़राब हो जाएगा। तो यही हो रहा है दोस्तों, यही हो रहा है, लोग ध्यान नहीं देते हैं, यही कारण ख़राब हो जाता है। इसका कनेक्शन मिला लीजिए, देखिए कनेक्शन कैसा गया है अंदर, जो कि डायोड के सिरे पर गया है, प्लस माइनस के सिरे पर गया है। डीसी माइनस है और नीला डीसी प्लस है। अब देखिए इसमें वायरिंग जो किया है, पता नहीं ऐसा क्यों किया है कंपनी वाले ने। ये माइनस सिरा है और उधर कैथोड प्लस सिरा है। अब हम इसके वायर को हम जोड़ ले रहे हैं, तब आपको वीडियो को दिखाते हैं। तो दोस्तों हम सारा कनेक्शन कर चुके हैं, लीड को टाइट कर चुके हैं। अब हमें यहाँ पिन पर वोल्टेज चेक करना है कि यहाँ आउट कितना निकल रहा है। तो डिजिटल मल्टीमीटर को सीधे 200 पर डीसी पे सेट कर ले रहा हूँ और यहाँ हम चेक करेंगे इसके पिन पर क्या तार उल्टा लगा है कि सीधा लगा है, तो हम यही देखना है। तो ये बोर्ड को हम चालू कर दे रहे हैं और यहाँ इसके अंदर वोल्टेज आ चुका है, बल्ब जल चुका है हरा, और ये देखते हैं कि यहाँ पे कितना वोल्टेज आउट हो रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे वोल्टेज देख ले रहे हैं, तो यहाँ पे वोल्टेज चालीस वोल्टेज चालीस वोल्टेज शो कर रहा है। यहाँ पे देखिए चालीस वोल्टेज डीसी, अंदर का लाल और बाहर का काला, यही ध्यान देना है दोस्तों, अंदर का लाल और बाहर का काला। और इसमें भी यही ध्यान देना है, जो आपको पिन दिखाई दे रहा है, ये पिन अंदर का जो पतला पतला वो लाल है और बाहर का काला। अब एक बार इसको हम चार्ज करके देख ले रहे हैं कि चार्ज करते समय ये क्या संकेत दे रहा है। तो यहाँ पे देखिए लाल बल्ब जल रहा है, मतलब कि ये चार्ज हो रहा है।
और चार्ज हो रहा है, इसका पंखा भी नाच रहा है, पंखा घूम रहा है इसके। तो दोस्तों एक बार इसको हम लीड को बाहर कर ले रहे हैं सॉकेट से, तब देखते हैं क्या संकेत दे रहा है। तो यहाँ पे जैसे लीड को बाहर किया हूँ तो अब ये जो जल रहा है बल्ब हरा कलर में जल रहा है, और इसको मैं लीड को अंदर कर रहे हैं सॉकेट के अंदर, तो देखिए यहाँ पे जल रहा है लाल, ये मतलब कि चार्ज कर रहा है दोस्तों। तो ठीक है, वीडियो को समाप्त करता हूँ। वीडियो बनने के लिए आपको धन्यवाद करता हूँ। ओके, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।